दोस्तों, अगर आप माता लक्ष्मी से प्रेम करते हैं तो सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में लिखें जय माता लक्ष्मी। दोस्तों, हर इंसान पैसा कमाने के लिए काफी मेहनत करता है और मेहनत के तुल्य उसे जितना पैसा मिलना चाहिए उसके भाग्य में उसे उतना नहीं मिल पाता। उनके भाग्य में पैसे तो लिखे होते हैं, लेकिन दोस्तों किसी कारणवश उन्हें नहीं मिल पाते। दोस्तों, ऐसे में आज हम आपको बताएंगे तंत्र शास्त्र में दी हुई जानकारी जो आपके बड़े काम आने वाली है, जो कि जिससे धन लाभ की संभावना अधिक बढ़ जाती है। आज हम आपको आठ उपाय बताने वाले हैं। इन आठ उपायों में से आप कोई भी एक उपाय करके धन की प्राप्ति कर सकते हैं तथा धन में बढ़ोतरी कर सकते हैं। और ये उपाय करना बहुत ही आसान है। इन उपायों को अवश्य करें और अपनी सोई हुई किस्मत को फिर से जगा लें। दोस्तों, हमारे चैनल का मकसद है सबका भला हो, सबका कल्याण हो। ये सरल उपाय कोई भी साधारण सा साधारण व्यक्ति भी कर सकता है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबा लें। दोस्तों, चलिए आठ उपाय जान लेते हैं जिससे आपका भाग्य चमक जाएगा। आप चंद पलों में धन शिक्षा को प्राप्त कर लेंगे। ये उपाय किसी कागज पर पेन से लिख लें जो कि आगे आपके काम आएंगे। पहला है, धन की देवी माता लक्ष्मी जी की तस्वीर पर या मूर्ति पर केसर का अगर रोज तिलक लगाया जाए तो लंबे समय से चली आ रही गरीबी मिट जाती है तथा धन की प्राप्ति होती है। माता लक्ष्मी को केसर अति प्रिय है। सच्ची श्रद्धा के साथ माता के तिलक जरूर लगाएं। आपको धनी होने से कोई भी नहीं रोक सकता। दूसरा उपाय, अचानक धन की प्राप्ति करने के लिए अपनी मनोकामना बोलते हुए जो बरगद की जटें होती हैं उन पर लाल कपड़े से गांठ बांध दें। लेकिन याद रखें, गांठ बांधते समय अपनी मनोकामना अवश्य बोलें। अगर आप धन प्राप्ति करना चाहते हैं तो ये उपाय आपकी सभी मनोकामना अवश्य पूर्ण करेगा। और यदि आपकी इच्छा पूरी हो जाए तब आपको ये गांठ खोलना भी है जरूरी। दोस्तों, तीसरा उपाय, काली हल्दी और सिंदूर तथा रुपए का सिक्का एक लाल कपड़े में बांधकर उसे धूप दीप देकर किसी लॉकर में रख दें। इससे भी धन लाभ होता है, क्योंकि काली हल्दी साक्षात माता लक्ष्मी है और जहां पर लक्ष्मी हो वहां पर धन खिंचा चला आता है। चौथा उपाय है, ग्यारह कौड़ियां लें और उसे शुद्ध केसर में रंगाकर तथा थोड़ी केसर मिलाकर और एक पीले कपड़े में बांधकर जहां पर आप धन रखते हैं वहां पर इसे रख दें। इससे भी धन की बढ़ोतरी होती है, धन योग बनते हैं। पांचवा उपाय है, घर के मुख्य दरवाजे पर रोज शाम के समय सरसों के तेल का दीपक अवश्य जलाएं और अगर शुद्ध गाय के देसी घी का दीपक जलाते हैं तो इससे धन की संभावना और अधिक बढ़ जाती है। इससे माता लक्ष्मी दौड़ी दौड़ी चली आती है। और यदि दीपक किसी कारणवश बुझ जाता है तो बचे हुए तेल को पीपल पर चढ़ा सकते हैं। इससे शीघ्र ही धन प्राप्त होगा। दोस्तों, छठवां उपाय, मोती शंख में अगर गंगा जल भरकर माता लक्ष्मी को स्नान करवाया जाए तो धन से संबंधित सभी परेशानी समाप्त हो जाती है। पुरानी से पुरानी गरीबी दूर भाग जाती है, धन आने लगता है। माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है, घर में सुख समृद्धि वास करने लगती है। दोस्तों, सातवां है, माता लक्ष्मी को कमल गट्टे की माला अर्पित करें और रोज इनकी पूजा करें। इससे भी धन प्राप्ति के योग्य बनते हैं, क्योंकि कमल गट्टे माता लक्ष्मी को काफी प्रिय हैं और माता लक्ष्मी कमल पर ही वास करती हैं। दोस्तों, आठवां उपाय, जो लोग अगर अचानक से धन प्राप्ति करना चाहते हैं, अगर काफी मेहनत करने के बावजूद भी धन प्राप्त नहीं होता तो धनदायक यंत्र का प्रयोग कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, श्री यंत्र जिसे हम धनदायक यंत्र भी बोलते हैं, श्री यंत्र हमेशा अपने परस में लेकर चलें। अगर आप श्री यंत्र हमेशा अपने परस में लेकर चलते हैं तो आपका परस कभी धन से खाली नहीं रहेगा। श्री यंत्र हमेशा अपने साथ में रखें। जो लोग ज्यादा निर्धन हैं तो वो लोग अपने गले में श्री यंत्र अवश्य पहने, इससे भी धन की प्राप्ति होती है। लेकिन दोस्तों, श्री यंत्र धारण करने से पहले इस पर गंगा जल का छिड़काव तथा अक्षत, गौमूत्र का छींटा, कुमकुम केसर तिलक अवश्य लगाएं। इसके बाद इसे धारण करें। दोस्तों, आप देखना, इससे आपकी जिंदगी बदल जाएगी। इन आठ उपाय में से कोई भी आप एक उपाय करके आप अपने धन की कमी को दूर कर सकते हैं, धन को पा सकते हैं। सच्चे दिल से कौन-कौन माता लक्ष्मी को अपने घर पर बुलाना चाहता है तो कमेंट बॉक्स में लिखें, माता लक्ष्मी आपका स्वागत है हमारे घर में। माता रानी के लिए एक लाइक तो बनता है।